ये नजारा रेर ओफ दर रेर रेष्ट है कम ही देखने को मिलता है कि जब किसी टीचर का ट्रांसफर हो और पूरे गाउं की आवास रुदाली में तब्दील हो जाए आवनीश यादव नाम के ये टीचर इन बच्चों के लिए उस किताब की तरह है जिसके हर एक पन्ने से दुनिया की नई तस्वीर छांकती है कोई इसे टीचर का तबादला बता रहा है कोई भाई का तबादला बता रहा है तो कोई इसे एक बेटे का तबादला कह रहा है बन कराए थे और 2016 के सितंबर तक प्रिंसिपल भी बन गए अवनीश के साथ साथ गाउवालों के लिए भी ये एक खुश खबरी थी लेकिन गाउवालों की आखों में उस वक्त अश्रु गंगा बेह निकली जब उन्हें पता चला कि अवनीश का ताबादला किया जा चुका ह अवनीश अब अपनी सेवा गाजीपुर के ही अपने गाउवालों में देंगे अवनीश के ट्रांसफर ने सब को रुला दिया जिन बच्चों को पढ़ाते थे वो रो रहे थे जिनके बच्चों को पढ़ाते थे वो भी रो रहे थे 6 साल उन्होंने इस गाउं के स्कूल में गुजारे लेकिन 6 साल में ही उन्होंने जो किया वो एक नजीर बन गई लोगों के लिए ये शिक्षक थे, दोस्त थे, हम राही थे, हम दर्थ थे अगस्त 2009 में जब आउनीश यहां शिक्षक बन कर आये थे तो यहां पढ़ाई बस एक मजाग था, ना बच्चे आते थे और ना ही पढ़ाई होती थी, ना कोई उम्मीद थी लेकिन उनके आने के बाद धिरे धिरे लोग जुडने लग गए, पढ़ाई का मतलब समझने लग गए और देखते ही देखते, स्कूल में पढ़ाई और खेल एक अभियान में बदल गए लोगों ने अवनीश यादव को घर घर जाते देखा, बच्चों से बाते करते देखा, उनके माबाप से बाते करते देखा, पढ़ाई के लिए जागरूप करते देखा और 6 साल में अवनीश ने गाउं में पढ़ाई के पूरे कैन्वस को ही बदल डाला आदर्श शिक्षक अवाड मिला, खेल में स्कूल की भागिदारी के लिए अवाड मिला, स्कूल में पुरुसकारों की छड़ी लग गई थी क्योंकि अवनीश यादो छात्रों के लिए रास्ता भी बन चुके थे और मन्जिल भी